जुन्जनु की खेतड़ी में हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेट की कुलिहान खदान में मंगलवार देल शाम लिफ्ट तूटने से 14 लोग खदान में फस गए प्रशासिन ने लगए 11 घंटे के रस्क्यू के बाद सभी लोगों को लिफ्ट से बाहर निकाला है इन में से तीन अधिकारियों को चोटे आई हैं जिनने खदान से बाहर निकाल कर जैपुर रेफर किया है बाकी को लिफ्ट से निकालने के बाद अब खदान से बाहर निकालने का काम भी जारी है करीब अठारा सो फीट गहरी खदान में लिफ्ट तूटने के बाद 14 अधिकारी फस गए थे और अब 14 में से आठ लोगों को खदान से बाहर निकाला है तीम ने जाके उनको संभाला तो उनको काफी रहात मिली और उनका प्रात में गुपचार किया अथि करमचारी नहीं है जिसके जाहन को खतरा हो थीट है पहले तरह में कने लोगों कर लाया गया है तीन वेकतियों को बाहर निकाला गया है जिनको आभी गाड़ी से लेके आये थे उनको रेफ़र करेंगे अब उजयपूर इनका कैसी सी का जहां भी इनका होता होस्पिटल है वो वहां कहां दिखाएंगी वो तो यह जाने लेकिन हमने उनको जयपूर के लिए सजिसन गया खदान में सबी लोगों को बाहर निकाल लिया गया है जिन में से तीन लोग थोड़े सीरियस थे जिनको बाहर लाकर जयपूर के लिए रेफर कर दिया गया है बाकियों को लाने के लिए गाड़ी गई है आपको बता दे कि मंगलवार शाम हुए हादसे में पंगहा अधिकारी फस गय थे मीम का थाना जिले के इस कुलिहान खदान में 1875 फीट की गहराई में लिफ्ट की चेन तूट गई थी तो वहीं अंदर फसे लोगों के लिए रात में दवाईया और फूट पैकेट भी भिजे गए वहीं एंबुलेंस और डॉक्टर्स की टीमों को भी रात से अलर्ट मोट पर रखा है जानकारी के मुताविक माईंस में 13 माई से निरिक्षन चल रहा था 14 माई की शाम को केसे सी चीफ समित विजिलेंस की टीम माईंस में नीचे उतरी थी और रात आट बजे तकरीबन माईंस से निकलते समय लिफ्ट की चेन चूट गई लिफ्ट में कोलकाता से आई विजिलेंस की टीम और खेतरी कॉपर कॉर्परेशन के बड़े अधिकारी मौजूद है तो वही सोशल मीडिया प्लाटवर्म एक्स पर राजस्तान की उपमुख्यमंटरी दिया कुमारी ने लिखा है कि जुझुनों की खेतरी में हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेट की कोलिहान खदान में हुए हाथसे में कोई जन्हानी नहीं हुई है अभी तक तीन लोगों को बाहर निकाला गिरा है मैं खदान में फसिल लोगों के सरकुशल बाहर आने और रैस की उपरेशन जर्द पूरा होने की इक्तामना करती हूँ तो वही मुख्यमंटरी बजनलाल शर्मा ने भी एक्स पर लिखा है जुनजुनों की खेतड़ी में हिंदुस्तान कॉपल लिमिटेट की कोलिहान खदान में लिफ्ट की रसी तूटने से हुए हाथसे की सूचना मिली है संबंदित हधिकारियों को ततकाल घटना इस्थल पर पहुँच कर राहत बचाव कार्य तीजी से संचालित करने प्रभावितों को हर संभव मदद और स्वास्ट सुविधा अपलब्ध कराने के नुर्देश दिये है मैं प्रभु से इस हाथसे में घायल सभी नागरिकों के जल्धी स्वास्थ लाब और खदान में फसन लोगों के सरकुशल बाहर आने की कामना करता हूँ